आज हम बात करेंगे अगर आपने असाइनमेंट को सबमिट कर दिया है और असाइनमेंट को सबमिट किए हुए छः महीना, सात महीना, आठ महीना या फिर पूरा एक साल या फिर एक साल से ज़्यादा हो चुका है, लेकिन अगर अभी तक आपके असाइनमेंट का नंबर अपडेट नहीं हुआ है तो फिर ऐसे में आपको क्या करना होगा जिससे कि आपके असाइनमेंट का नंबर अपडेट हो जाए। दो ऐसे तरीके मैं आपको बताने वाला हूँ जिसे अगर आप फॉलो करते हैं तो आपके असाइनमेंट का नंबर अपडेट हो जाएगा। साथ ही में किस कंडीशन में आपको दोबारा से असाइनमेंट बना करके सबमिट करना होगा, इसके बारे में जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिए। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले तो असाइनमेंट के रिगार्डिंग आपको एक कंप्लेंट रजिस्टर करवाना होगा और कंप्लेंट रजिस्टर करवाने के लिए आपको इस वाले पेज पर आना होगा। इसका लिंक नीचे दिया हुआ है और यहाँ पर आपको एक और लिंक मिल जाएगा आईग्राम का। इस पर आप क्लिक करेंगे, ये पेज ओपन हो जाएगा। पहले इस पोर्टल के बारे में बात करते हैं। IGNOU के ज़्यादातर स्टूडेंट को नहीं पता है कि आईग्राम का पोर्टल क्या है और यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं। अगर आपके साथ कोई भी प्रॉब्लम रहता है किसी भी चीज़ को लेकर के, तो उसके रिगार्डिंग आपको आईग्राम पर एक कंप्लेंट रजिस्टर करवाना होता है। फिर जो आपका प्रॉब्लम रहता है इसको जल्दी से जल्दी ठीक कर दिया जाता है। और आईग्राम पोर्टल को स्पेशल इसलिए बनाया गया है ताकि बच्चों के साथ अगर कोई भी प्रॉब्लम रहता है तो वो यहाँ पर इस चीज़ को बता सके और अपना जो कंप्लेंट है वो रजिस्टर करवा सके। अगर आप यहाँ पर कंप्लेंट को रजिस्टर करवाते हैं तो इसका एक कॉपी IGNOU के हेडक्वार्टर मैदानगढ़ी जाएगा और एक आपके Regional Centre पर जाएगा। और Regional Centre के जो भी कोऑर्डिनेटर है या फिर जो भी इस पोर्टल को हैंडल करते हैं वो आपके प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। अगर ठीक नहीं करते हैं तो फिर IGNOU हेडक्वार्टर की तरफ से आपके प्रॉब्लम के ऊपर कार्रवाई किया जाएगा। अब कंप्लेंट आपको रजिस्टर कैसे करना है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो इस पेज पर आने के बाद यहाँ पर आप अपने प्रॉब्लम का कैटेगरी सेलेक्ट करेंगे, जिसमें आप यहाँ पर असाइनमेंट सेलेक्ट करेंगे और फिर यहाँ पर आप सब्जेक्ट में ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे कि आपके असाइनमेंट का नंबर अपडेट नहीं हुआ है। फिर आप यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको अपना कुछ डिटेल्स देना होगा। पहले आप यहाँ पर अपना Regional Centre सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपका Regional Centre है। यहाँ पर आप अपना इनरोलमेंट नंबर डालेंगे, यहाँ पर नाम डालेंगे, यहाँ पर आप अपना प्रोग्राम कोड सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर ईमेल आईडी डालेंगे और यहाँ पर मोबाइल नंबर डालेंगे जो वर्किंग कंडीशन में है। और यहाँ पर आपका जो भी प्रॉब्लम है वो आपको पूरा डिटेल में लिखना होगा। इसके अलावा यहाँ पर आप क्या लिखेंगे असाइनमेंट के रिगार्डिंग अभी आगे मैं आपको बताने वाला हूँ। और आपने जो असाइनमेंट को सबमिट किया उसका प्रूफ आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा, जिसके लिए यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, आपका फाइल जहाँ पर भी रखा हुआ है इसको आप पिक करेंगे, सबमिट पर क्लिक करेंगे तो एक जीएस टोकन नंबर जनरेट होगा जो कि ऐसा रहता है। अगर जीएस टोकन नंबर आ जाता है तो इसका मतलब यह है कि आपका कंप्लेंट रजिस्टर हो चुका है, जिसका स्टेटस आप यहीं से चेक कर सकते हैं कि आपने जो कंप्लेंट रजिस्टर करवाया है उसका भी क्या स्टेटस है।
यहाँ पर अगर आप अपना कंप्लेंट रजिस्टर करते हैं तो इसका 100% आपको रिप्लाई किया जाएगा और जो भी सॉल्यूशन रहता है वो आपको बताया जाएगा। अगर दूसरे मेथड के बारे में बात करें तो इसके लिए जो भी आपका रीजनल सेंटर है और स्टडी सेंटर है वहाँ पर आपको ईमेल सेंड करना होगा। अब देखिए, अगर आप ईमेल सेंड करेंगे रीजनल सेंटर पर तो रीजनल सेंटर वाले स्टडी सेंटर पर करेंगे, तो इसलिए आपको दोनों जगह पर ही ईमेल सेंड करना होगा, रीजनल सेंटर पर भी और स्टडी सेंटर पर भी। और देखिए, अगर आप ईमेल सेंड करते हैं असाइनमेंट के नंबर के रिगार्डिंग तो इसमें आपको क्या-क्या रिप्लाई किया जा सकता है, तो पहले आप उसको समझ लीजिए। जब आप रीजनल सेंटर पर ईमेल सेंड करेंगे तो रीजनल सेंटर वाले स्टडी सेंटर पर ईमेल सेंड करेंगे कि आपके असाइनमेंट का नंबर अपडेट किया जाए। जैसे कि इस तरीके से किया जा सकता है, ये मैं आपको प्रीवियस सेशन का बता रहा हूँ, जिसमें कि यहाँ पर एक लिस्ट रहता है, इसमें स्टूडेंट का नाम रहता है, इनरोलमेंट नंबर रहता है और कौन से सब्जेक्ट का असाइनमेंट का नंबर अपडेट नहीं हुआ वो यहाँ पर लिखा हुआ रहता है। जैसे कि आप यहाँ पर ये पूरा लिस्ट देख सकते हैं, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। तो इसमें आपके रीजनल सेंटर की तरफ से स्टडी सेंटर वालों को बताया जाता है कि आपके कौन-कौन से सब्जेक्ट का असाइनमेंट का नंबर अपडेट नहीं हुआ है, उसे जल्द से जल्द अपडेट किया जाए। यानी कि रीजनल सेंटर वाले स्टडी सेंटर वाले को बोलते हैं कि आपके जो असाइनमेंट का नंबर है वो रीजनल सेंटर पर भेजा जाए, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसलिए आपको दोनों ही जगह पर ईमेल सेंड करना होगा, रीजनल सेंटर पर भी और स्टडी सेंटर पर भी। और इसके लिए आपको रीजनल सेंटर और स्टडी सेंटर का ईमेल आईडी पता होना चाहिए। ईमेल आईडी कैसे निकाल सकते हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो उसके लिए आपको इस वाले पेज पर आना होगा। आपके रीजनल सेंटर का जो भी नाम है उस पर आप क्लिक करेंगे, जैसे कि दिल्ली 3 है तो इस पर आप क्लिक करेंगे, ये पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको ईमेल आईडी मिल जाएगा रीजनल सेंटर का। रीजनल सेंटर का मेल आईडी आपके रीजनल सेंटर के नाम पर ही रहता है, जैसे कि दिल्ली है, दिल्ली 3 तो R C Delhi three at the rate IGNOU dot A C dot in. अगर पटना रहता है तो R C Patna at the rate IGNOU dot A C dot in. इस तरीके से मेल आईडी आप पता कर सकते हैं। तो यहाँ से आप मेल आईडी को कॉपी कर लीजिए और यहाँ पर आप अपने रीजनल सेंटर का मेल आईडी इस तरीके से डाल देंगे। उसके बाद आपको स्टडी सेंटर का मेल आईडी पता करना है, तो उसके लिए आप रीजनल सेंटर के वेबसाइट पर आएंगे और यहाँ पर आपको मिल जाएगा स्टडी सेंटर्स। इस पर आप क्लिक करेंगे, एक पीडीएफ फाइल ओपन हो जाएगा। जो भी आपका रीजनल सेंटर रहता है उसके अंतर्गत जितने भी स्टडी सेंटर आते हैं उन सभी का डिटेल यहाँ पर दिया हुआ रहता है। जैसे कि अगर आपके स्टडी सेंटर का कोड है अड़तीस जीरो पच्चीस तो उसका पूरा नाम, उसका एड्रेस, उसका मोबाइल नंबर और यहाँ पर ईमेल आईडी भी दिया हुआ रहता है। तो यहाँ से आप ईमेल आईडी को कॉपी कर सकते हैं और फिर आप यहाँ जो स्टडी सेंटर का ईमेल आईडी है वो भी आप यहाँ पर इस तरीके से एंटर कर देंगे, यानी कि दोनों ही जगह पर आपको ईमेल सेंड करना होगा। और अब बात करते हैं कि ये जो ईमेल का फॉर्मेट है वो आपको कहाँ पर मिलेगा। तो ये आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। टेलीग्राम पर आप ये वाला हैशटैग सर्च कीजिए अड़तालीस पंचानवे, फिर ये जो मेल का फॉर्मेट है आपको मिल जाएगा।
और जैसा कि मैंने आपको बताया, ईमेल आपको रीजनल सेंटर और स्टडी सेंटर दोनों पर ही सेंड करना होगा। ईमेल के सब्जेक्ट में आप लिखेंगे Assignment Marks Not Updated. यहाँ पर आप इनरोलमेंट नंबर लिखेंगे, यहाँ पर प्रोग्राम कोड लिखेंगे और जिस भी मेथड से आपने असाइनमेंट को सबमिट किया है वो आप यहाँ पर बताएंगे। अगर ईमेल से किया है तो बाय ईमेल लिखेंगे, गूगल फॉर्म से किया है तो बाय गूगल फॉर्म लिखेंगे, अगर कोरियर से किया है तो बाय कोरियर लिखेंगे या फिर स्पीड पोस्ट लिखेंगे और यहाँ पर अगर ऑफलाइन किया है तो एट स्टडी सेंटर लिखेंगे। और जिस दिन आपने असाइनमेंट को सबमिट किया उस दिन का डेट आप यहाँ पर लिखेंगे। और आपके जिस भी सब्जेक्ट का असाइनमेंट का नंबर अपडेट नहीं हुआ है वो आप यहाँ पर कोमा लगा लगा करके जो भी सब्जेक्ट कोड है वो आप यहाँ पर लिखेंगे। और जो असाइनमेंट सबमिशन का प्रूफ है वो भी आपको इस ईमेल में अटैच करना होगा। तो ये है ईमेल का पूरा फॉर्मेट जिसका इस्तेमाल करके आपको ईमेल स्टडी सेंटर और रीजनल सेंटर पर सेंड करना होगा। वर्किंग डेज में आप मेल सेंड कीजिए 10 बजे के बाद और 5 बजे से पहले, और फिर आपका जो प्रॉब्लम है इसको जल्दी से जल्दी ठीक कर दिया जाएगा और आपके असाइनमेंट का नंबर अपडेट हो जाएगा। जैसा कि मैंने आपको प्रूफ भी दिखा दिया है कि रिप्लाई जो आएगा वो किस तरीके से आपको रिप्लाई किया जाएगा। और अब बात करते हैं कि यहाँ पर आपको क्या लिखना होगा। तो ये जो ईमेल का फॉर्मेट है तो यहाँ से लेकर के नीचे तक ये पूरा जो ईमेल का बॉडी है वो आपको यहाँ पर सेम टू सेम इस तरीके से एंटर करना होगा, यानी कि यहाँ पर भी ये चीजें आपको लिखना होगा। तो यहाँ पर क्या चीजें लिखना है ये ईमेल के फॉर्मेट में बताया गया है, जो कि आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। और अब बात करते हैं कि अगर आप असाइनमेंट के नंबर के रिगार्डिंग IGNOU को आईग्राम करते हैं और बहुत सारा ईमेल भी सेंड करते हैं लेकिन आपके असाइनमेंट का नंबर अपडेट नहीं होता है और असाइनमेंट को सबमिट किए हुए एक साल या फिर एक साल से ज़्यादा हो चुका है, तो ऐसे में जिस भी सब्जेक्ट का आपके असाइनमेंट का नंबर अपडेट नहीं किया गया है उस सब्जेक्ट का असाइनमेंट आपको दोबारा से बना करके सबमिट करना होगा। फिर जो आपके असाइनमेंट का नंबर है इसको अपडेट कर दिया जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक नीचे दिया हुआ है। और आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।